Hello my dear friend, welcome to Education Point Online. तो फ्रेंड कैसे हैं आप लोग? I hope बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड आज अपन फाइनली मैट्रिक्स स्टार्ट कर रहे हैं। इससे पहले मैंने आपका इंट्रोडक्शन लेक्चर लिया था जिसमें मैंने बताया था कि अपन को क्या-क्या चीज़ें पढ़नी है, और आज जो लेक्चर होगा ये थोड़ा थ्योरेटिकल होगा, अपन थोड़ा मैट्रिक्स को जानेंगे एंड उसके टाइप्स क्या-क्या होते हैं वो जानेंगे। तो फ्रेंड अगर आपको मेरा क्लास अच्छा लगता है तो आप इसको ज़रूर लाइक करें, एंड मैं जल्दी बोलता नहीं लेकिन आप इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें बच्चों, क्योंकि बहुत ऐसी चीज़ें हैं, कुछ थ्योरेटिकल चीज़ें हैं जो आज मैं आपको इस क्लास में बताऊंगा जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है इन फ्यूचर। अभी तो ठीक है लेकिन इन फ्यूचर आपको बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। कुछ टिप्स भी मैं आपको दूंगा जो रेयर केस में बहुत, बहुत कम ऐसे बुक्स है जहाँ पे आपको मिलेंगे, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं मैट्राइसेस। देखिए ये वही है जो आपने क्लास ट्वेल्व में पढ़ा था बहुत अच्छे से, मैट्राइसेस डिटर्मिनेंट, ठीक है। तो इसके बारे में मुझे पता है कि अब सभी को सब कुछ पता होगा, ऐसा कुछ नहीं कि मैट्रिक्स क्या होता है इसके बारे में बताना एक तरह से बेइज्जती करना हुई आपको। चलिए तो कोई आपकी बेइज्जती करना हुई, सॉरी। तो देखो मैट्रिक्स मैंने लिख के रखा है system of number arrange in a form of rectangle. यहाँ पे क्या है, आ, कुछ नंबर्स होते हैं जिसको अपन सिस्टमेटिकली क्या करते हैं, रेक्टेंगल फॉर्म में अरेंज करते हैं, ठीक है, in certain rows and column, row और कॉलम में, तो उसे मैट्रिक्स कहते हैं, ठीक है। जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ पे समझिएगा आप कि मैट्रिक्स ए है, मान लो two zero one four two one three two two, है ना। तो यहाँ पे जो अगर एक अपन नंबर की बात करें, अगर एक सर्टेन नंबर की बात करें, सिर्फ अगर इस थ्री की बात करें, ये सब जो नंबर्स है थ्री है, टू है, टू है, तो इन नंबर्स को अपन एलिमेंट कहते हैं। क्या कहते हैं? एलिमेंट्स कहते हैं नंबर्स को। ये जो नंबर्स हैं इसे अपन क्या कहते हैं? एलिमेंट कहते हैं, ठीक है। अगर आप ऐसे देखोगे, हॉरिजेंटली देखोगे, एलिमेंट्स को आप क्या देखोगे? हॉरिजेंटली देखोगे। एलिमेंट्स को आप हॉरिजॉन्टली देखोगे, मतलब लेटा हुआ ऐसे देखोगे, तो इसे क्या कहते हैं? इसे कहते हैं रो। क्या बोलते हैं इसे? रो बोलते हैं। और अगर आप इस एलिमेंट्स को ऐसे वर्टिकली देखोगे, ठीक है, अगर आप एलिमेंट्स को क्या देखोगे, वर्टिकली देखोगे, तो इसे क्या बोलते हैं अपन? इसे बोलते हैं कॉलम। इसे क्या बोलते हैं बच्चा पार्टी? कॉलम कहते हैं, ठीक है। तो देखो यहाँ पे क्या बोला है, m आपका क्या डिनोट करता है? A system of m n m into n number arrange in form of rectangle array having m rows. M यहाँ पे क्या डिनोट करता है? M यहाँ पे डिनोट करता है नंबर ऑफ रोज, अभी मैं बताता हूँ, और n आपका डिनोट करेगा नंबर ऑफ कॉलम। चलिए तो थोड़ा डिटेल में जाते हैं। अभी मैंने आपको क्या बोला कि मैट्रिक्स में जो नंबर्स होते हैं उससे अपन कहते हैं एलिमेंट। तो अगर एलिमेंट को आप हॉरिजॉन्टली देखोगे तो उससे कहते हैं रो, और वर्टिकली देखोगे, ऐसे खड़ा देखोगे तो उसे क्या बोलेंगे? कॉलम कहेंगे। क्या कहेंगे? कॉलम, ठीक है। आइए थोड़ा और विस्तार से जानते हैं, इसी चीज़ को थोड़ा और विस्तार से जानते हैं।
Two zero one four two one three two two, ठीक है। तो फ्रेंड ये आपका रो होगा तो इसे बोलेंगे आर वन, इसका मतलब हुआ रो वन, इसे बोलेंगे are to, इसका मतलब क्या हुआ रो टू, इसे बोलेंगे आर थ्री, इसका मतलब हुआ रो थ्री, ऐसे बोलेंगे, इसे बोलेंगे सी वन मतलब कॉलम वन, इसको बोलेंगे सी टू और इसको बोलेंगे सी थ्री, ठीक है। तो अपने मैट्रिक्स को जितना पहचानोगे, जितना प्यार करोगे, उतना आपके लिए क्या होगा, फायदेमंद होगा, उतना क्या होगा आपके लिए फायदेमंद होगा मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है। चलिए तो अब बढ़ते हैं आगे। आगे मैं आपको क्या बता रहा था, हाँ इसी में आप जान लो कि ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स, इसी में आप जान लो ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स, ठीक है। तो order of matrix my dear friend क्या होता है, m इंटू एन, मतलब कितने रो हैं गुना कितने कॉलम हैं। तो देखो कितने रो हैं, एक दो तीन, और कॉलम कितने हैं, एक दो तीन, तो ये मैट्रिक्स कितने का है, थ्री इंटू थ्री का है। तो खैर ये बहुत बेसिक सी चीज़ है, मुझे पता है कि आपको पता होगी। तो अगर इसमें आपको अगर नहीं पता तो एक रिकॉल हो गया कि ऐसे वाले को बोलते हैं रो और ऐसे वाले को बोलते हैं कॉलम। तो अगर नेमिंग करोगे तो this is R one, R two, R three, और ऐसे देखोगे तो C one, C two, C three. और बाकी ऑर्डर तो पता है, रो गुना कॉलम, ये आपका रो बताता है और ये आपका क्या बताता है, कॉलम। चलो एक एग्जाम्पल मैं लेता हूँ कि अगर मैं आपको बोलूँ कि एक मैट्रिक्स मैंने लिखा है two one one three two one, तो तुम क्या लिखोगे, कितने रो हैं इसमें, दो रो हैं तो लिखोगे टू, और कितने कॉलम है, एक दो तीन, तो टू इंटू थ्री। तो खैर ये ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स अपन को यहाँ पर वैसा कोई काम नहीं आने वाला, बेसिक सी चीज़ है कि रो इंटू कॉलम को क्या बोलते हैं, इस तरीके से बताने को बोलते हैं ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स, ठीक है। बाकी जो जरूरी चीज़ें थी वो ये थी, R one, R two, R three, C one, C two, C three, column one, column two, column three. और बेटा कॉपी ऐसी बनाना जो आगे काम आए, ठीक है, ऐसा नहीं रफ कॉपी में मत लिखना बेटा, अच्छा कॉपी बनाना ताकि आपको आगे काम आए, क्योंकि कंपटीशन में दो नंबर का क्वेश्चन आपके मैट्रिक्स से आते हैं। मैं अच्छे कंपटीशन की बात कर रहा हूँ, जहाँ पे मान के चलो कि अगर इसमें ट्रिक्स एंड ट्रिप्स की बात करोगे ना तो कम से कम सौ से ज़्यादा ट्रिक्स है, क्योंकि मैट्रिक्स लेंदी होता है ना, थोड़ा लंबा प्रोसेस होता है। कंपटीशन में सोचो कि तुम इतना लंबा क्वेश्चन करने जाओगे तो फंस जाओगे ना, तो हर एक जगह पे क्या काम आता है आपका, ट्रिक्स काम आता है। और वही ट्रिक्स आपको मैं अभी यहाँ पे हो सकता है बहुत सारी ट्रिक्स मैं आपको बताऊंगा, तो बोर मत होना, पढ़ रहे हो, फीस दे रहे हो तो ठीक है, ठीक है, इसको नोट करो, फिर अपन आगे चलते हैं। Noted please. चलिए फ्रेंड्स, तो अब बात करते हैं टाइप्स ऑफ मैट्रिक्स की, जिसमें पहला टाइप है आपका स्क्वायर मैट्रिक्स। तो स्क्वायर मैट्रिक्स देखो क्या होता है, ऐसा मैट्रिक्स मेरा प्यारा बच्चा जिसमें क्या हो, नंबर ऑफ रो is equals to number of column. ठीक है, मतलब जितने रो होंगे अगर उतना ही कॉलम होगा, ठीक है, तो उसे क्या बोलेंगे अपन, स्क्वायर मैट्रिक्स बोलेंगे। देखो यहाँ पे एग्जांपल के थ्रू पे देखो, दो एग्जांपल्स मैं लेता हूँ, जैसे कि two one one, three one one, two four nine. तो आप इसको देख सकते हो इसमें कितने रो हैं, एक दो तीन, और कितने कॉलम है, एक दो तीन, मतलब थ्री इंटू थ्री। तो इसे क्या बोल सकते हैं अपन, इसे बोलेंगे कि ये क्या है, एक स्क्वायर मैट्रिक्स है। क्या है ये, एक स्क्वायर मैट्रिक्स है। क्यों स्क्वायर मैट्रिक्स है, क्यों स्क्वायर मैट्रिक्स है मेरा प्यारा बच्चा, क्योंकि नंबर ऑफ रो और नंबर ऑफ कॉलम क्या होंगे इसमें, इक्वल होंगे। ठीक है, एक और एग्जांपल देखो, ठीक है, चलिए एक और एग्जांपल देखते हैं। अब देखो यहाँ पे दो रो हैं और दो कॉलम है, टू इंटू टू, ठीक है, तो इसे भी क्या बोलेंगे अपन, इसे भी बोलेंगे स्क्वायर मैट्रिक्स। इसे भी क्या बोलेंगे प्यारा बच्चा, बोलेंगे स्क्वायर मैट्रिक्स। कब, जब नंबर ऑफ रो और नंबर ऑफ कॉलम इक्वल हो जाए तो उसे अपन क्या बोलेंगे, उसे बोलेंगे स्क्वायर मैट्रिक्स। क्या बोलेंगे, स्क्वायर मैट्रिक्स। तो आप इसे नोट करो, फिर चलते हैं आगे। Noted please. चलिए फ्रेंड, तो अब बात करते हैं डायगोनल मैट्रिक्स का। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैट्रिक्स है ये। आ, वैसे इसकी इंपॉर्टेंस आप लोग नहीं समझोगे, अभी मैं आपकी थोड़ा सा मैं बताता हूँ आपको इंपॉर्टेंस इसका, हो सकता है थोड़ा सा समझ में आए। और बहुत ऐसे बच्चे इनको बोलेंगे अरे यार क्या पढ़ा रहे हैं सर, यार खटिया पढ़ाते हैं सर, एकदम कतई खटिया घटिया खटिया। चलिए तो फ्रेंड, एक स्क्वायर मैट्रिक्स, ऐसा स्क्वायर मैट्रिक्स जिसका नॉन डायगोनल एलिमेंट, मतलब डायगोनल के अलावा जितने भी एलिमेंट्स हो वो क्या होंगे, अगर जीरो होंगे तो उसे कहेंगे डायगोनल मैट्रिक्स। मतलब बच्चा पार्टी डायगोनली सिर्फ नंबर रहेगा, देखो थ्री फोर थ्री, और इसके अलावा सारे नंबर क्या हो जाएंगे, जीरो हो जाएंगे, तो उसे क्या बोलेंगे अपन, डायगोनल मैट्रिक्स बोलेंगे। देखो यहाँ पे आ, सारे एलिमेंट्स क्या हो गए, जीरो हो गए, सिर्फ डायगोनली नंबर प्रेजेंट है। देखो सिर्फ क्या है, डायगोनली नंबर प्रेजेंट है मेरा बच्चा पार्टी, तो इसे क्या बोलेंगे, इसे बोलेंगे डायगोनल मैट्रिक्स। इसको इस तरीके से लिखा जा सकता है, इस मैट्रिक्स को इस तरीके से लिखा जा सकता है डायगोनल, ठीक है, थ्री फोर थ्री। अगर ऐसा लिख के दे रहा है तो आप समझ जाओगे कि हाँ ये डायगोनल मैट्रिक्स की बात कर रहा है। ठीक है, अब यहाँ तक आपको हर एक टीचर बताता है, आप एकदम अच्छे से पढ़ के खुश हो जाते हो। अब इसके अंदर की बात कोई नहीं बताता, मैं बताता हूँ थोड़े से अंदर की बात, अगर आप समझना चाहते हो तो, और नहीं समझना चाहते हो तो फिर कोई बात ही नहीं। आइए देखते हैं। तो फिर अंदर की बात क्या है। अब अंदर की बात यह है कि आप बैठे होंगे कभी आई I T JEE के एग्जाम में बैठे होंगे तो आपको ऐसा क्वेश्चन आ गया होगा, बात समझना, मैं एक एग्जाम्पल ले रहा हूँ।
एग्जाम्पल आपको दे दिया क्वेश्चन में two zero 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 four zero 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 nine का क्या निकालो, इनवर्स निकालो। अब लगे आप जो इनवर्स वाला जो चीज़ है वो लगाने लगा फॉर्मूला दना दन दना दन दना दन, लेकिन जो बच्चा कंसेप्ट से पढ़ा होगा वो उसको पता होगा कि ये डायगोनल मैट्रिक्स है और डायगोनल मैट्रिक्स का अगर इनवर्स निकालोगे तो ये पूरा रेसिप्रोकल हो जाएगा, मतलब इसका इनवर्स हो जाएगा one upon two zero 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 one upon four zero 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 one upon nine. तो जो जान रहा होगा डायगोनल मैट्रिक्स से उसकी दोस्ती होगी, उसे तो साला एक सेकंड नहीं लगेगा इसका आंसर बताने में, और जो नहीं जान रहा होगा लगेगा इनवर्स निकालने, लगेगा क्या क्या करने के लिए। चलिए, तो ये मैं आईआईटी जेई की बात कर रहा हूँ, अगर ऐसा क्वेश्चन आता होगा तो, तो ये वाला फॉर्मूला लगेगा कि अगर डायगोनल आप इनवर्स निकालना चाह रहे हो किसी भी मैट्रिक्स का, डायगोनल मैट्रिक्स का इनवर्स निकालना चाहते हो तो डायगोनली उसका रेसिप्रोकल हो जाता है। ये आपका प्रॉपर्टी नंबर वन का एग्जाम्पल हुआ। ये मैं एज ए नॉलेज बता रहा हूँ, आपके एग्जाम पे नहीं आने वाला, ठीक है। जानो, पढ़ रहे हो तो जानो, जानने में कोई बुराई नहीं है, ठीक है। उसी तरीके से अगर ट्रांसपोज निकालोगे तो ट्रांसपोज सेम हो जाएगा। अगर अगर कोई आपको एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए two zero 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 four zero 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 nine, इसका ट्रांसपोज निकालने बोलो तो खैर ये तो सिंपल है, इसका ट्रांसपोज एट इज वही होगा two zero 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 four zero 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 nine. तो ये प्रॉपर्टी तो खैर बहुत ही कॉमन है, ऐसा कुछ भी नहीं है इसमें। तो ये जो एग्जाम्पल मैंने लिया ये दूसरे प्रॉपर्टी के लिए लिया। तीसरा जो है एग्जाम में दे रहा था आइगन वैल्यू निकालने के लिए, तो चलो ये वाला जो आइगन वैल्यू वाला जो कंसेप्ट है ना, ये मैं गेट के जब क्वेश्चंस वगैरह करवाऊंगा तो आपको बताऊंगा कि कितना बड़ा आइगन वैल्यू ऐसे चुटकियों में निकल जाता है, क्योंकि हर एक पड़ाव पे कंसेप्ट होता है। गेट या तो कभी भी आप जाओ हर एक पड़ाव में कंसेप्ट होगा आपका, हर एक प्रॉपर्टी में एक अलग कंसेप्ट छुपा हुआ है। तो ठीक है, अपन अच्छे से पढ़ेंगे, सारी चीज़ों को कवर अप करेंगे और कोशिश करेंगे कि बुक के अलावा भी बहुत सारी चीज़ें जो जाने, ये सब बुक्स में नहीं मिलेंगे आपको। बुक्स में बस ये मिलेगा कि हाँ डायगोनल मैट्रिक्स ऐसा मैट्रिक्स होता है जिसमें जितने भी नल डायगोनल एलिमेंट्स होंगे वो क्या होंगे, जीरो होंगे, ठीक है। तो अपन को वहाँ तक सीमित नहीं रहना है, अगर आपको मेरा पॉइंट समझ में आ रहा है तो। और मेरा तो आदत है भाई, मैं कल अभी पता अगले क्लास में क्या पढ़ाऊंगा, मैट्रिक्स को जोड़ना, मैट्रिक्स को घटाना, मैट्रिक्स को गुना करना। हम तो मान के चलते हैं हमारा बच्चा जीरो है, जीरो को हीरो बनाने का मजा ही कुछ और है। चलिए तो आप इसको नोट कीजिए मेरा बच्चा पार्टी, फिर बढ़ते हैं आगे। नोटेड प्लीज। तो चलिए माय डियर फ्रेंड, अब बात करते हैं तीसरे टाइप की मैट्रिक्स की, जो कि है आपका स्केलर मैट्रिक्स। देखो ये भी एक तरह का डायगोनल मैट्रिक्स ही है, लेकिन इसकी प्रॉपर्टी क्या होती है कि जो डायगोनल एलिमेंट्स होते हैं वो इक्वल होते हैं, two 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 three three three, मतलब स्केलर मैट्रिक्स एक तरह का डायगोनल मैट्रिक्स है जिसमें जो एलिमेंट्स होते हैं वो इक्वल होते हैं। जब इक्वल नहीं होगा तो उसे डायगोनल मैट्रिक्स बोलेंगे, और जब अगर इक्वल होगा तो उसे स्केलर मैट्रिक्स बोलेंगे। और एक बात मेरा बच्चा पार्टी, बात समझना, इक्वल नहीं है तो बोलेंगे डायगोनल मैट्रिक्स, ठीक है, इक्वल हुआ तो उसे बोलेंगे स्केलर मैट्रिक्स, और अगर वन हुआ अगर डायगोनली वन हुआ तो इसे बोलेंगे आइडेंटिटी मैट्रिक्स या तो यूनिट मैट्रिक्स। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, क्योंकि यूनिट मैट्रिक्स जो होता है उसकी मतलब प्रॉपर्टीज़ भी बहुत होती है बच्चा पार्टी, प्रॉपर्टीज़ भी बहुत होती है और ये इंपॉर्टेंट भी है। तो आप समझिएगा कि यूनिट मैट्रिक्स किसे कहते हैं। यूनिट मैट्रिक्स उसे कहते हैं कि समझ लो कि डायगोनली क्या हो, सारे नंबर क्या हो उसके वन के बराबर हो, सारे नंबर क्या हो वन के बराबर हो, तो उसे क्या बोलेंगे अपन, उसे बोलेंगे आइडेंटिटी मैट्रिक्स। आप यहाँ पे देख सकते हो, और यूनिट मैट्रिक्स, ठीक है। यहाँ पे तीन गो वन है इसलिए I three, और यहाँ पे दो गो वन इसलिए आई टू, ठीक, देख लो। मतलब डायगोनली तो नंबर होगा लेकिन वो नंबर क्या होगा, वो नंबर होगा आपका वन, ठीक है। इसलिए इसको यूनिट मैट्रिक्स भी कहते हैं, इसलिए इसको यूनिट मैट्रिक्स भी कहते हैं कि डायगोनली नंबर हो और वो भी नंबर इक्वल, और इक्वल होने के बाद किस क्या हो, वन हो। फिर से चलिए मेरी बात को समझना। डायगोनल मैट्रिक्स मतलब क्या, डायगोनली नंबर है, इक्वल नहीं है उसे बोलेंगे डायगोनल, इक्वल है तो उसे बोलेंगे स्केलर, और इक्वल होने के साथ साथ अगर वन है, इक्वल भी है और साथ साथ क्या है वन है, तो उसे बोलते हैं यूनिट मैट्रिक्स, ठीक है। चलिए तो आप इससे समझिएगा यूनिट मैट्रिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है। कुछ प्रॉपर्टीज है यूनिट मैट्रिक्स की, आप नोट कर लीजिए, इन फ्यूचर आपको बहुत काम आने वाला। देखो पहला प्रॉपर्टी क्या है कि अगर किसी यूनिट मैट्रिक्स को आप ए मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई करोगे तो वो ए ही होगा। जैसे कि फॉर एग्जांपल एक मैट्रिक्स ए है two one one two one one two one one और आपका आइडेंटिटी मैट्रिक्स one zero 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 one zero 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 one. तो अगर आप इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो आपको आंसर क्या मिलेगा, आंसर ही मिलेगा two one one two one one two one one, ठीक है। तो आपको प्रॉपर्टी पता है तो आपको दिमाग नहीं खराब करना पड़ेगा अपना, प्रॉपर्टी नहीं पता तो बस करते रहो दिमाग खराब। <laughs> दूसरा, अगर आप आई का स्क्वायर निकालो, आई का क्यूब निकालो, वो आई के बराबर ही होगा। आई का इनवर्स निकालो, वो भी आई के बराबर ही होगा। आई का मॉड निकालो, वो वन होगा। तो ये सब क्वेश्चंस आपको गेट वगैरह में एक नंबर के क्वेश्चंस में पूछ सकता है in a language form, in a language form. पता कैसे क्वेश्चन पूछता गेट वाला? गेट वाला क्वेश्चन पूछेगा, ई भी दे देगा, ई भी दे देगा, ई भी दे देगा और एक गलत चीज दे देगा और बोलेगा गलत पहचानो। अब यार देख लो, चार ऑप्शन दिया हुआ रहेगा और बोलेगा गलत पहचानो। अब गलत तो साला वही बता सकता ना जो पूरी आइडेंटिटी मैट्रिक्स को अच्छे से जानता है, और नहीं जानता काम खत्म, क्योंकि तीन सही में एक गलत है। इट्स डिफरेंट, मतलब अपने लेवल को थोड़ा अपन को बढ़ाना है। अब कॉलेज के गए यार पास, शिवानी पढ़े पास हो गए, क्या कर लोगे पास होके यार, नौकरी तो साला वैसे भी नहीं लग रही है, है ना। अभी क्या था, जब मैंने इंजीनियरिंग करा था तो मैकेनिकल का ट्रेंड था। मैकेनिकल का ट्रेंड मतलब क्या, ओए भाई मैकेनिकल कर ले जॉब मिल जाएगा। आज तक घंटे लोग दौड़ रहे हैं जो इधर उधर करते थे वो तो दौड़ी, नौ, नौकरी अभी तक नहीं लगी। चलो ठीक है। उसके बाद आया ट्रेंड आया सिविल का।
अरे सिविल कर लो, अरे नाचो गाओगे एकदम, बच्चे का मन क्या ही नहीं पता, बच्चा अपना ट्रेंड के हिसाब से चल रहा है। तो ट्रेंड सिविल का चला दो तीन साल, अब है ट्रेंड आपका सीएस ब्रांच का, कंप्यूटर साइंस ब्रांच का आपका अब डिमांड है। बच्चे 90% सीएस ब्रांच लिए हैं, उसको भी अब कचड़ा कर चुके हैं बच्चा, कोई बात नहीं। सीएस ब्रांच में जॉब्स हैं, लेकिन तरक्की वही करता है जिसके पास दिमाग हो, जो लैंग्वेजेस जान रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें। मैकेनिकल वाले में जॉब्स हैं, लेकिन कौन सा जॉब है जो जो मशीन ऑपरेट कर पा रहे हैं, डिज़ाइनिंग का सोच रहे हैं। लोग क्या करते हैं, आठ सौ रुपये बचा रहे हैं इंजीनियरिंग ड्राइंग के लिए कि नहीं यार ड्राइंग पढ़ के क्या होगा, पास तो हो जाएंगे। लेकिन अगर उनको कभी मशीन का कोई ड्राइंग करना हुआ है तो कुछ भी कंपोनेंट बनाना हुआ तो वो मुंह ताकेंगे, अरे कैसे हो गया यार, ये कैसे बनेगा। तो बेटा पैसा बर्बाद ना करो घर वालों का, इंजीनियरिंग कर रहे हो अच्छे से करो। अगर मैं ख़राब पढ़ा रहा होता तुम अभी वीडियो को नहीं देख रहे होते। जब तुम <laughs> तब तुम एक्सेप्ट नहीं करोगे कुछ भी ऐरा गैरा चीज़, तो फिर आपको लोग कैसे करेंगे कि भाई जैसे तैसे बन जाओगे इंजीनियर, और बोलोगे हमें नौकरी नहीं लगती। भाई मेरे पर दबाव, मैं मैकेनिक्स पढ़ाऊंगा तो मैकेनिक्स का कोर्स बिकेगा, पढ़ा नहीं पा रहा हूँ यार, टाइम नहीं पढ़ाने का, ठीक है। तो खैर वैसा काम आपको नहीं करना, जो आपका पैशन उसे फॉलो करे, अच्छे से पढ़े। ब्रांच आपका कोई भी हो, नौकरी है उन बच्चों के लिए है जो अच्छे से पढ़ते हैं। कुछ तो होशियार हैं, वो तो पहले ही सोचते हैं क्या होगा यार कोचिंग वोचिंग करके, हमें तो सब आता है। अब साला चार साल के बाद वही लोग घूमते फिरते मिलेंगे रास्ते में जॉब के लिए कि अरे यार हमारे कॉलेज में वही हुआ था, जितने अच्छे बच्चे थे सबकी जॉब लग गई, जो इधर उधर करते थे सिर्फ फोकास ही मारते थे नहीं भाई अरे हम तो ये हैं हम तो वो हैं, आज तक अनप्लेस्ड है। और प्लेस्ड भी तो उनकी नौकरी क्या, उनकी घंटा कोई भी इज्जत नहीं है, ठीक है। तो आप अभी फर्स्ट ईयर में हो, अच्छे से पढ़ो। जहाँ आपको पैसा बचाना चाहिए वहाँ आप लोग नहीं बचाओगे पैसा। जैसे कि आप लोग बीस हज़ार का फ़ोन, दस हज़ार के फ़ोन में भी काम हो सकता है, लेकिन नहीं, वहाँ तो हम लोग अमीर हैं, I Phone लेंगे, ठीक है कोई बात नहीं। एक बात मैं बता रहा हूँ कि अभी का जो ट्रेंड क्या है, तो ट्रेंड के हिसाब से चलोगे ना। अब नोट्स का ज़माना पुराना हो गया, तुम लोग नोट्स मांगते हो, अब तो शॉर्ट नोट्स का ज़माना है। नोट्स का ट्रेंड गया, it's a time to short notes. क्योंकि जब कंपटीशन में बैठोगे, ठीक है, तो वहाँ पे पंद्रह पंद्रह सोलह सोलह सब्जेक्ट आपको इकट्ठा देने हैं एग्जाम्स, तो क्या तुम तो रिवीजन करने में तुम्हें दो महीना लग जाएगा। तो मैं बताऊंगा कि शॉर्ट नोट्स क्या होता है, ठीक है। अगर अच्छा लगा तो चलो शेयर करो, कभी-कभी बीच-बीच में ऐसे आ, बातें भी कर लेनी चाहिए। अगर किसी को बुरा लगा हो तो सॉरी, ठीक है। मतलब ट्रेंड को पकड़ना, देख रहा हूँ यार, बारह मतलब 2012 में मैंने एडमिशन लिया, तब से देख रहा हूँ क्या ट्रेंड चल रहा है, कोई बात नहीं। तो आप इसे नोट करें, है ना, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको हमेशा नोट करके रखें, कभी ना कभी आपको ज़रूर काम आएगा, ठीक है। बाकी ये मैंने आपको बता दिया स्केलर मैट्रिक्स, आइडेंटिटी मैट्रिक्स, ठीक है। अगर आप किसी को बुरा लगा हो तो सॉरी, नोट इट प्लीज़।
चलिए फ्रेंड, तो अब बात करते हैं कुछ नए टाइप के मैट्रिक्सेस का। और आ, बहुत सारे मैट्रिक्स होते हैं, आ, कुछ नई चीज़ें मैं बता रहा हूँ। और आप लोग वीडियो पे ये कमेंट मत करना कि सर आपने ये मैट्रिक्स छोड़ दिया। मैट्रिक्स बहुत तरह के होते हैं, जितने भी मैट्रिक्स लगता है मुझे हाँ कि इंपॉर्टेंट है आपको बताना चाहिए, वो मैं यहाँ पे आपके लिए डिस्कस कर रहा हूँ। तो ऐसा कभी भद्दा कमेंट वगैरह मत किया, अरे सर आपने तो यूँ नहीं करा, अरे अभी एक बच्चे ने कमेंट करा सर आपने कंटिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी से क्यों नहीं करवाया राउल्स थ्योरम। यार क्यों करवाऊँ जब मुझे पता है कि पहले ही टॉपिक में बच्चा रो देगा। जब ईजी हो सकता है कोई टॉपिक तो उसको टफ क्यों किया जाए, ठीक है। तो अगर आप देख रहे हो तो शायद आपको ये जवाब मिल चुका होगा। चलिए तो फ्रेंड नल मैट्रिक्स बहुत सिंपल है, अगर सारे एलिमेंट्स जीरो हों उसे कहेंगे null matrix. Upper triangular matrix देखोगे कि जब एक ट्रायंगल ऐसा फॉर्म हो, एक मैट्रिक्स में एक ऐसा अपर ट्रायंगल फॉर्म हो और इसके अलावा देखो सारे एलिमेंट्स क्या हैं, जीरो हैं, तो उसे कहते हैं upper triangular matrix. And lower triangular matrix जब आपका इस तरीके से एक ट्रायंगल बने और बाकी सारी चीज़ें क्या हो, जीरो हो, तो उसे क्या बोलते हैं, लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स। ठीक है, बहुत अच्छी चीज़ें हैं, ये सब आपको कॉलेज के टीचर्स ने ही बताया होगा, null matrix, upper triangular matrix, lower triangular matrix. अब मैं कुछ बताता हूँ जो आप नहीं जानते होंगे, बहुत ऐसे बच्चे जो जान रहे होंगे और बहुत ऐसे बच्चे जो नहीं जान रहे होंगे, ठीक है। अरे उतना छोड़ो, तुम टीचर से पूछना साले वो नहीं जान रहे होंगे। <laughs> अच्छे टीचर्स होंगे तो वो जान रहे होंगे। अगर आप तुम पूछोगे ना कि सर नीलपोटेंट मैट्रिक्स क्या होता है, इनवॉलेंट्री मैट्रिक्स क्या होता है, आइडेम्पोटेंट मैट्रिक्स क्या होता है, क्या होता है, पूछ के देखना, देखते हैं कितने टीचर्स आपके बताएंगे, बता देंगे, अच्छे टीचर्स होंगे जरूर बताएंगे। चलिए तो मैं बता देता हूँ आपको कि बच्चा पार्टी जब आप किसी मैट्रिक्स का स्क्वायर निकालो, जब किसी मैट्रिक्स का स्क्वायर निकालो और वही आंसर आ जाए, वही क्या आ जाए आपका आंसर आ जाए, मतलब किसी भी चीज़ का स्क्वायर करो आंसर वही आ जाए मैट्रिक्स में, तो उसे बोलते हैं आइडेम्पोटेंट मैट्रिक्स। क्या बोलते हैं, आइडेम्पोटेंट मैट्रिक्स। मतलब किसी मैट्रिक्स का स्क्वायर निकालो और जिस मैट्रिक्स का स्क्वायर निकाल रहे हो अगर वही वो मैट्रिक्स आ जाए, जैसे कि मैं एक एग्जांपल ले रहा हूँ, सही नहीं है बस मैं बता रहा हूँ कि एक मैट्रिक्स ए है टू जीरो जीरो टू, बता रहा हूँ मैं, ये सही नहीं बता रहा हूँ, एग्जाम्पल सही नहीं, बस एक बता रहा हूँ। अगर तुम इसका ए स्क्वायर निकालते हो, ठीक है, और ए स्क्वायर भी क्या हो जाए टू जीरो और जीरो टू हो जाए, तो उसे क्या बोलोगे, आइडेम्पोटेंट मैट्रिक्स। ये एग्जाम्पल सही नहीं है, मैं एक बता रहा हूँ कि जब ए और ए स्क्वायर इक्वल हो जाता है उसे बोलते हैं आइडेम्पोटेंट मैट्रिक्स। ध्यान रखना, जब किसी की इज्जत उतारनी हो तो यही वाला पूछना, ठीक है। हाँ तो हम तो भैया जब टीचर से पूछते तो बच्चा टीचर ही होना कहा है यार, हमारे तरफ तो टीचर देखता ही नहीं था, जब हमारे तरफ देखता हम दस क्वेश्चन थे, सर ये क्या होता वो क्या होता, भैया अरे भैया। सेंसफुल क्वेश्चन और अनसेंसफुल क्वेश्चन में एक दिक्कत होता है। ये क्वेश्चन चलो ठीक है हटाओ यार <clears throat> जैसा आपको अच्छा लगे। चलो तो इनवॉलेंट्री मैट्रिक्स क्या होता है कि अगर आप किसी मैट्रिक्स का स्क्वायर निकालते हो और आइडेंटिटी मैट्रिक्स हो जाता है, जैसे कि कोई मैट्रिक्स है ए टू वन टू वन, एक बात बता रहा हूँ, अगर इसका स्क्वायर निकालने पर आपको one zero zero one identity matrix बन जाए तो उसे क्या बोलते हैं, इनवॉलेंटरी मैट्रिक्स, ये आप ध्यान रखना। और अगर आप किसी भी मैट्रिक्स का स्क्वायर निकालते हो और आंसर जीरो आ जाए उसे क्या बोलेंगे, नीलपोटेंट मैट्रिक्स। तो ये अपने एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं, अपने ज्ञान पॉइंट ऑफ व्यू से नोट कर लेना। क्वेश्चंस आते हैं यहाँ से, जब कंपटीशन में जाओगे या तो इंटरव्यू में पूछो बैठोगे, ऐसे ही क्वेश्चंस पूछेंगे। आप तो बहुत सीना तान के बोल दोगे मैथ्स, अब मुझे अच्छा लगता है मैथ्स में क्या बोल दोगे कि सर मैट्रिक्स, और साला जहाँ मैट्रिक्स बोला ना वहाँ फंस गया, क्योंकि मैट्रिक्स की इतनी प्रॉपर्टी यार, कोई बोल दे कि उसे मैट्रिक्स पूरा आता है वो, वो फिर भगवान के बराबर हो जाएगा। मुझे भी नहीं आता भाई पूरा, मैं क्यों झूठ बोलूँ, ठीक है। तो वो बोलते हैं ना देखने में बड़ा सिंपल स्वीट सा लगता है, वो है, लेकिन मैट्रिक्स से खतरनाक चीज़ भी कोई नहीं होगा बच्चा पार्टी। चलो तो इसको नोट करो और फिर अपन और टाइप्स के जो मैट्रिक्स होते हैं वो जानेंगे, ठीक है, नोटेड प्लीज़। तो चलिए my dear friend और बात कर लेते हैं कुछ और टाइप्स के मैट्रिक्स की। देखो सिंगुलर मैट्रिक्स, जब आप किसी मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट निकालते हो, जब भी किसी आप मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट निकालोगे और आंसर जीरो हो जाए तो उसे क्या बोलते हैं, उसे बोलते हैं सिंगुलर मैट्रिक्स। तो खैर ये आपको पता होगा। रो मैट्रिक्स, अगर सिर्फ रो प्रेजेंट हो तो उसे बोलेंगे रो मैट्रिक्स, जब कॉलम प्रेजेंट हो तो उसे बोलेंगे कॉलम मैट्रिक्स। सिमेट्रिक मैट्रिक्स किसे कहते हैं, जब ट्रांसपोज निकालो और वही चीज़ आ जाए, अगर किसी का आप ट्रांसपोज निकालते हो और अगर वही मैट्रिक्स आ जाए उसे बोलते हैं symmetrical matrix. Skew symmetric matrix किसे बोलेंगे, अगर आप ट्रांसपोज निकालते हो नेगेटिव में आ जाए ए तो उसे क्या बोलेंगे, स्क्यू सिमेट्रिक। अगर आप ट्रांसपोज निकालते हो और वो ए इनवर्स के बराबर हो जाए उसे बोलते हैं ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स। फ्रेंड अगर मैट्रिक्स के सिर्फ बेसिक की बात की जाए ना तो पांच क्लास भी कम है। Trace of matrix, conjugate of matrix, बहुत सारी चीज़ें हैं और उसकी प्रॉपर्टीज़ भी भरी भरी सी हैं यार, देख के डर लगता है, इतनी सारी प्रॉपर्टीज़ है, ठीक है। अगर मैं अगर देखो सिमेट्रिकल मैट्रिक्स का ही प्रॉपर्टी मैंने यहाँ पे आठ लिख के रखे हैं, सिर्फ इसकी प्रॉपर्टी, सिमेट्रिकल मैट्रिक्स की प्रॉपर्टी फिलहाल अभी आपको ज़रूरत नहीं है, लेकिन मैट्रिक्स आप अच्छे से पढ़ना, कभी गेट के लिए प्रिपेयर करोगे तो अगर हो सकता है इन फ्यूचर में गेट भी पढ़ाऊँ तो फ्रेंड अगर सिर्फ समझो कि सिर्फ टाइप्स ऑफ मैट्रिक्स में आपको चार क्लास लगते हैं, क्योंकि हर एक टाइप का क्या होता है, अपना एक प्रॉपर्टी होता है और प्रॉपर्टी से ही क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। तो फिलहाल अगर अभी उस, उस वे में जाऊंगा तो फिर आपका इस वाला वे ख़राब हो जाएगा। हाँ, लेकिन आप ध्यान रखना कि आ, कभी अगर इन केस आप गेट के लिए प्रिपेयर करो तो एक बार कंसल्ट जरूर कर लेना कि सर क्या करूं, कौन से बुक को फॉलो करूं, कैसे क्या करूं, तो मैं एटलीस्ट इतना तो आपको गाइड कर दूंगा। तो फ्रेंड आज अपन क्लास यहाँ पे ओवर करते हैं, आप इसे अच्छे से नोट कर लो। सिमेट्रिक मैट्रिक्स अब आपने ट्वेल्थ में भी पढ़ा है, स्क्यू सिमेट्रिक क्या होता है, जब ट्रांसपोज करोगे ए आ जाएगा, मतलब वही मैट्रिक्स आ जाएगा, उसे बोलेंगे symmetrical matrix. Skew symmetric matrix जब ट्रांसपोज निकालोगे माइनस ऑफ ए आ जाएगा, ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स, तो ठीक है। और नेक्स्ट क्लास में बात करेंगे अपन आ, कैसे ऐड करेंगे मैट्रिक्स को, कैसे सब्ट्रैक्ट करेंगे, कैसे उससे मल्टीप्लाई करेंगे, उसकी बात करने वाला है, ठीक है। तो फ्रेंड अपने और अपने का खूब ख्याल रखिए, इसे अच्छे से पढ़िए, फिर मिलते हैं अगले क्लास में, ठीक है। और अगर किसी को आज के लेक्चर से थोड़ा ठोस पहुँचे, ठेस पहुँची हो तो यार माफ़ कर दो। और हाँ यार, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर शेयर करो, दूसरे बच्चों को ही पता चले। और कभी अगर आप इन केस आप फ्यूचर आप फ्यूचर करो, आप जैसे मैं बोलता हूँ ऐसे प्रिपेयर करो, आपका फ्यूचर ज़रूर ब्राइट होगा बच्चा पार्टी, ठीक है, टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। तो आप अपन आज अपन पढ़ लिए टाइप्स ऑफ मैट्रिक्स, कल पढ़ेंगे अपन क्या कैसे एडिशन सब्ट्रैक्शन होता है उसके अगले क्लास में। तो अभी मतलब मान के चलो कि चार पाँच चार क्लास तो एज आर बेसिक ही निकल जाएगा, निकलने दो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। अच्छे से पढ़ेंगे, अच्छा नाम रोशन करेंगे। तब तक अपना ख्याल रखिए, take care, bye bye, tata.